अध्याय 26 मूर्ख का चित्रण। मूर्ख का आदर करना उचित नहीं। ये गर्मी में बर्फ या बरसात में वर्षा के सदृश है। जिस प्रकार फुदकती गौरैया या उड़ती अबाबील कहीं नहीं रुकती, उसी प्रकार अकारण अभिशाप किसी को नहीं लगता। घोड़े के लिए चाबुक, गधे के लिए लगाम और मूर्ख की पीठ पर लाठी। मूर्ख की मूर्खता के अनुसार उत्तर मत दो, नहीं तो तुम उसके सदृश बन जाओगे। मूर्ख की मूर्खता के अनुसार उत्तर दो, जिससे वो अपनी दृष्टि में समझदार न बने। जो मूर्ख द्वारा संदेश भेजता, वो अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारता और अपने पर विपत्ति बुलाता है। मूर्खों के मुँह में सूक्ति पंगु के लंगड़ाते पैर जैसी है। मूर्ख का सम्मान करना गोफन में पत्थर बांधने के समान है। मूर्खों के मुँह में सूक्ति शराबी के हाथ में कंटीली डाल जैसी है। जो मूर्ख या अपरिचित व्यक्ति को काम पर लगाता, वो यूँ ही घायल करने वाले तीरंदाज जैसा है। जो मूर्ख बार बार मूर्खतापूर्ण काम करता, वो अपने ही वमन के पास लौटने वाले कुत्ते जैसा है। जो व्यक्ति अपने को बुद्धिमान समझता, उसकी अपेक्षा मूर्ख के सुधार की आशा कहीं अधिक है। आलसी का चित्र। आलसी कहता है, सिंह बाहर खड़ा है, सिंह गलियों में विचरता है। जिस तरह किवाड़ अपने कब्जे पर घूमता, उसी तरह आलसी अपने पलंग पर करवट बदलता है। आलसी थाली में हाथ डालता तो है, किंतु उसे मुँह तक उठाने में उसे थकान आती है। विवेकपूर्ण उत्तर देने वाले सात ज्ञानियों की अपेक्षा मूर्ख अपने को अधिक बुद्धिमान समझता है। जो व्यक्ति दूसरों के झगड़े में दखल देता, वह आवारा कुत्ते के कान पकड़ने वाले जैसा है। वो उस पागल जैसा है जो जलती लकड़ी फेंकता और घातक तीर मारता है, या उस व्यक्ति जैसा जो अपने पड़ोसी को धोखा देने के बाद कहता है, मैं तो मजाक कर रहा था।
जहाँ लकड़ी नहीं, वहाँ आग बुझ जाती है। जहाँ चुगलखोर नहीं, वहाँ झगड़ा शांत हो जाता है। जैसे जलते अंगारों के लिए कोयला और आग के लिए लकड़ी, वैसे ही झगड़ा लगाने के लिए झगड़ालू व्यक्ति। झूठी निंदा करने वाले की बातें चाट जैसी है। वे पेट की गहराई तक उतरती हैं, जैसे मिट्टी के बर्तन पर अशुद्ध चांदी की कलाई, वैसी ही दुष्ट के होठों पर चिकनी चुपड़ी बातें। जो बैर करता, उसके होंठ मधुर बातें करते, किंतु उसका अंतरतम कपट से भरा है। वो भले ही मैत्रीपूर्ण बातें करे, तुम उस पर विश्वास मत करो, क्योंकि उसके हृदय में सात घृणित वस्तुएँ छिपी हैं। वो भले ही अपना बैर कपट से छिपाए, उसकी दुष्टता सभा में प्रकट हो जाती है। जो व्यक्ति गड्ढा खोदता, वो स्वयं उसमें गिरेगा। जो व्यक्ति पत्थर ऊपर लुढ़काता, वो स्वयं उससे दब जाएगा। झूठी जिह्वा अपने शिकार से घृणा करती है। चापलूसी करने वाला मुख विनाश की ओर ले जाता है।